Hey, so hello everyone, this is Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. तो इस वीडियो के अंदर मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूं, बट वो सब करने के पहले सब्सक्राइब किए बिना सुनोगे ना तो इफेक्टिवनेस नहीं आती है। सब्सक्राइब करो पहले, उसके अलावा लाइक टारगेट रखते हैं 500 का कर देना, ठीक है। आप मेरी बात ध्यान से सुनना। आपने ना या तो ये चीज नोटिस की होगी अपने अराउंड में, या ऐसे इंस्टेंसेस खुद ऑब्जर्व किए रहेंगे जहां आपको लगता है कि यार एक पर्टिकुलर स्टूडेंट इसने तो मेहनत ही नहीं की थी, ये कैसे पास हो गया। ऑन the other and मैंने ज्यादा मेहनत की थी, मैं क्यों नहीं पास हुआ। या फिर अपने सीनियर से सुनते, सीनियर्स बोलते हैं कि यार वो उन्होंने ज्यादा मेहनत की थी, वो पास नहीं हुए, उसका कोई दोस्त था एकदम ही ऐसा लगता है कि निकम्मा था, वो कैसे पास हो गया यार, ये ये तो डिजर्व ही नहीं करता पास होना, है ना। या फिर आपने ऐसे इंस्टेंस भी देखे रहेंगे जहां किसी स्टूडेंट जो बहुत ब्राइट था, टेंथ में नाइन्टी परसेंट, ट्वेल्थ में नाइन्टी परसेंट, फाउंडेशन में अच्छे मार्क्स, इंटर में पहले अटेम्प्ट में बहुत ग्रुप क्लियर, फिर भी फाइनल में आके अटक जाता है। और उसके अगेंस्ट में ऐसे स्टूडेंट जो अपने को लगता है बहुत एवरेज थे, फिर भी वो निकल जाते हैं। ये कैसे पॉसिबल है, है ना। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं जो बात करने जा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इस पे बहुत ज्यादा एम्फेसिस देना, और मैंने पहले बता भी रखा है इस बात को, लेकिन क्या है, भूल जाते हो तो मुझे आके याद दिलाना पड़ता है बार बार आपको। अब बात यह है कि ना मेरे स्टूडेंट से बात भी हो रही थी, so she called me and she was very demotivated by the fact कि ना she was like sir मेरा ना ढाई साल से मैंने अच्छे से मेहनत की है, जब से इंटर क्लियर हुई तब से लेकर अब तक मेहनत की है, लेकिन ना मेरे को बहुत डर सा लग रहा है अभी, मेरे को बड़ा डीमोटिवेशन सा फील हो रहा है। तो मैंने उनसे पूछा आपकी पढ़ाई कैसे चल रही है, तो she was like sir पढ़ लिया मैंने। मैं रिवीजन कितने हुए सर, एक से दो रिवीजन भी हो गया ऑलमोस्ट। मॉक टेस्ट दिया? हाँ सर मॉक टेस्ट भी दिया। मार्क्स कैसे आए? अच्छे आ रहे। मतलब दिक्कत क्या है फिर? तो दिक्कत ये है कि जो अपना फ्यूचर का जो डर होता है ना, वो कभी-कभी अपने एग्जिस्टिंग मेहनत को भी ओवरकम कर जाता है, है ना। उन, उन, उनका डर ये था कि उनको लग रहा है कि मेरा एग्रीगेट नहीं बनेगा एग्जाम में। भाई जब एग्जाम दी नहीं है तो उस चीज का टेंशन लेना जो हुआ ही नहीं है, वहां टाइम वेस्ट हो रहा है। उसके अलावा सेल्फ डाउट, मैं बताऊं, self doubt will always kill more dreams than failures will ever do. बराबर, आधे लोग सेल्फ डाउट की वजह से फेल हो जाते हैं रादर देन एग्जाम देके रिजल्ट में फेल होने की वजह से। सेल्फ डाउट मत आने दो। तो वो जो लोग हैं ना, जो आप सोचते हो कि ये डिजर्व नहीं करता था, ये कैसे पास हो गए, वो पता है क्यों पास हुए? क्योंकि वो उनके पास खोने को कुछ था नहीं। आखिरी के दो तीन महीने शायद पढ़ा होगा अच्छे से, लेकिन जी जान से पढ़ा रहेगा, without any tension, without any expectation वो पढ़ते हैं शायद, है ना। होता है, आपने देखा रहेगा कभी कभी कि यार ये तो घूम फिर रहा था, ये कैसे पास हो गया, ये तो मजे कर रहा था, ये कैसे पास हो गया। Because may be may be वो यहां से आपको हरा गए। वो देखो दोनों इंपॉर्टेंट है, यहां से स्ट्रांग रहना भी इंपॉर्टेंट है और मेहनत करना भी इंपॉर्टेंट है, दोनों कॉम्प्लीमेंट करती है ईच अदर को। आपने मेहनत बहुत की लेकिन यहां से स्ट्रांग नहीं थे, खत्म। आप यहां से स्ट्रांग थे लेकिन मेहनत ही नहीं की तो भी खत्म। कॉम्प्लीमेंट करना चाहिए। तो कभी-कभी क्या होता है, कुछ बच्चे शायद लास्ट मोमेंट में लास्ट तीन चार महीना बहुत अच्छे से घिस लेते हैं और बिना टेंशन के पढ़ते हैं, क्योंकि उनको खोने को कुछ नहीं है। जो बच्चा ढाई साल दो साल से मेहनत कर रहा है, एक साल से मेहनत कर रहा है, उसको खोने को बहुत कुछ लगता है, उसको लगता है मैं बहुत कुछ खो दूंगा, मेरी इतनी मेहनत मैं खो दूंगा। भाई मेहनत कभी वेस्ट नहीं जाती है। लेकिन ये जो आखिरी के दिन बचे हैं ना, इस दुनिया में इससे क्रूशियल आपके लिए कुछ नहीं है।
तो सेल्फ डाउट मत आने देना। मैं वापस आपको दो चार चीजें रिमाइंड करा दूं, आपका जितना भी हुआ सफिशिएंट है, हो जाओगे पास। क्यों? आपको आउट ऑफ, जैसे एफआर का पेपर है 120 125 मार्क्स का पेपर आता है, आपको 120 या 125 मार्क्स में से आपको कितना चाहिए अच्छे से अच्छे में 70 75 चाहिए ना, है ना। तो भी 125 में से 75 मतलब 50 मार्क का फिर भी बफर है आपके पास, जहां 20 25 मार्क्स को ऑप्शन में छोड़ सकते हो, बाकी 20-25 मार्क रॉन्ग कर सकते हो, फिर भी 75 ला सकते हो। तुम समझ रहे हो मेरी बात? तो अपनी जो एक्सपेक्टेशन होती है ना कि दो चैप्टर छोड़कर उसका टेंशन ले रहे हो, या देखो टाइम है तो पढ़ लो, और छोड़ा तो तब भी तो छोड़ो, फिर टेंशन लेने का नहीं उसका, क्योंकि अपने को थोड़ी ना 100 में 100 चाहिए पास, और खराब पेपर में भी 100 में से 50 चाहिए पास होने को। तुम समझ रहे हो? तो ये बात हमेशा अपने आप को कंसोल करना कि भाई मेरी मेहनत जो है वो रंग तभी लाएगी जब मैं आखिरी 20-25 दिन जान लगा दूंगा पूरी, और ना कि उन चीजों के बारे में सोचूंगा जो मेरे कंट्रोल में नहीं है। दो फंडामेंटल याद रखो, अगर चीजें कंट्रोल में है तो वाई वरी, कंट्रोल में है तो भाई ठीक करो। अगर चीजें कंट्रोल में नहीं है, जैसे आपका रिजल्ट, जैसे पेपर डिफिकल्ट इजी है, जैसे एग्रीगेट बनेगा नहीं बनेगा, कंट्रोल में नहीं है, देन वाई वरी, क्यों सोच रहे हो उस बारे में? ये मेरे लिए बोलना बड़ा आसान है, मुझे पता है जो सिचुएशन जा रहा है उसको बड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन कभी-कभी रियलाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको रियलाइज कराने आया हूँ कि भाई टेंशन मत ले, आज के जितने भी अभी आखिरी के दिन बचे हैं ना, उसमें आपका फोकस रहना चाहिए, मैं जो बेस्ट कर सकूंगा मैं करूंगा। आई एम नॉट कंसर्न कि मेरा होगा नहीं होगा, मैं पास होऊंगा नहीं होऊंगा, मुझे फल मिलेगा नहीं मिलेगा। यहां से ठंडा रहना, यहां से ठंडा रहोगे ना तो आपकी हार्डवर्क को कॉम्प्लीमेंट करेगा वो चीज़। ये चीज़ मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, लेकिन फिर भी मुझे बार बार आके रिमाइंड कराना पड़ता है। आज ये बात ठान लो कि आज के बाद सर ये बात हम दिमाग के अंदर बिठा लेंगे कि यहां से हम ठंडे रहेंगे, तो फिर लोग आपके बारे में भी कहेंगे कि ये कैसे पास हो गया, क्योंकि वो यहाँ से ठंडा था भाई। तो आज के बाद कभी ये मत सोचना कि यार वो डिजर्व नहीं करता था इसलिए पास हुआ। भाई डिजर्व हर एक जो बंदा पास होता है वो डिजर्व करता है। वो आपको शायद हार्डवर्क में शायद आप उससे 19-20 में फर्क थे, आप 20 थे वो 19 था हार्डवर्क में, लेकिन शायद मेंटालिटी में वो आपसे 21 था। तुम समझ रहे हो? तो ये बात ध्यान रखना प्लीज़, इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करो। और आखिरी के 20, 25, 30 दिन जितने भी आपके पास बाकी है, ध्यान रखना, प्लानिंग करके पढ़ो। आपका प्लानिंग इतना कड़क होना चाहिए, इतना क्रिस्प होना चाहिए कि आपको ये सब के बारे में सोचने का टाइम ही ना मिले कि मैं पास हूँ कि फेल हूँ। बस इतना भी कर लोगे तो बहुत है। So guys keep working hard, ठीक है। मैं आपके साथ हूँ, आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा आखिरी चीज़, मैं एफआर का मैराथन लेने वाला एग्जाम के पहले, जो मैं हर बार लेता हूँ, तो वो मैंने स्केड्यूल भी कर दिया मेरे चैनल पे, डेट्स वगैरह आपको वहाँ जाओगे तो आपको दिख जाएगा। उसके अलावा एफआर को आखिरी 5 दिन में किस तरीके से टैकल करना है वो पूरा प्लानर वगैरह आपके साथ मैं शेयर करूँगा। तो मैं मैराथन भी लूँगा, मैं प्लानर भी शेयर करूँगा, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो आपको चिंता किसी भी तरह की करने की जरूरत नहीं है। So keep working hard guys, thank you so much. I hope you like the video. पसंद आए तो कमेंट जरूर करके जाना कि sir we will mentally strong, यहाँ तक देखा है तो। उसके अलावा लाइक कर देना और मेहनत अच्छे से करना, ठीक है। Thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye.